है। साथियों, अर्बन प्लानिंग में हमने देखा होगा कि शहर के सामान्य मानवी की सुविधाओं को कौन संभालता है भाई? बड़ा वर्ग जो है वो कोई बड़े बड़े मॉल में नहीं जाता है, उसकी तो आवश्यकता है रेहड़ी पटरी वाले पूरे करते हैं। रेहड़ी पटरी वाले जो होते हैं, ठेले वाले लोग होते हैं, जो मोहल्ले में आके सब्जी बेचते हैं, अखबार वाले आते हैं, कपड़ा बेचने वाले आते हैं, कभी फुटपाथ पर बैठे हुए लोग, वे भी इकोनॉमी का एक बहुत बड़ा ड्राइविंग फोर्स होते हैं और सामान्य मानवी की सेवा बहुत करते हैं। क्या हमारे पास उनकी योजना है क्या? अब देखिए, स्वामित्व योजना, PM- SVANidhi योजना चल रही है। मैं आप सभी मेयरों से आग्रह करूंगा कि आपके महानगर में एक भी रेहड़ी पटरी वाला ऐसा न हो कि जिसका रजिस्ट्री न हुई हो, PM- SVANidhi से बैंक से उसको पैसा न मिला हो और उसकी ट्रेनिंग न हुई हो कि मोबाइल फोन से डिजिटल वो कैसे लेन देन करे। वो सब्जी बेचेगा, दूध बेचेगा तो भी डिजिटली पैसा लेगा, वो देगा। वो थोक में सब्जी खरीदने जाएगा तो भी डिजिटली पेमेंट करेगा। अगर वो ये करता है तो उसके ब्याज में धीरे धीरे कटौती की जाती है। इतना ही नहीं, उसे कुछ इनाम भी दिया जाता है। आप बताइए, रेहड़ी पटरी वाले प्राइवेट में जो महंगे ब्याज से पैसे लाते हैं, उनको कितनी मुक्ति मिल जाएगी। और मैं तो ये भी कहूंगा कि साल में एक बार इन रेहड़ी पटरी वालों का परिवार के साथ सम्मेलन करना चाहिए। उनके बच्चों में जो टैलेंट हो उनको इनाम देना चाहिए। उन बच्चों के द्वारा गीत संगीत के कार्यक्रम करने चाहिए। ये एक बहुत बड़ी ताकत होते हैं जी। मैं तो चाहूंगा जितने मेयर बैठे हैं उसको करें, ताकि उनको भी लगेगा वो महानगर की सेवा कर रहे हैं, वो जनता का भला करने के लिए काम कर रहे हैं। देखिए, आज करीब पैंतालीस, पैंतीस लाख, पैंतीस लाख ऐसे हमारे रेहड़ी पटरी वाले साथी हैं जिनको बैंक से पैसा मिला है। और मैंने देखा है कि वो समय के पहले वापस भी देते हैं और नया ऋण भी ले लेते हैं। साथियों, ये सिर्फ वन टाइम कर देने की जो है, ये लगातार उसका व्यापार चलेगा बैंकों के साथ और डिजिटल पेमेंट से उसको बहुत लाभ मिलेगा, उससे गति मिलेगी। देखिए, PM- SVANidhi का आप अपने शहरों में व्यापक विस्तार करें और इनको होने वाली परेशानियों को कैसे आप कम कर सकते हैं, उनको ट्रेनिंग करो, आप उनके साथ बैठिए और उसमें आपकी आपकी ताकत बढ़ेगी। आप जरा उनसे बात करके देखो।